तो हेलो दोस्तों, आज हम लोग खेलने वाले हैं Granny chapter three in extreme mode. तो हेलो गाइज, कैसे हो आप सभी लोग? स्वागत है आपका एक न्यू गेम प्ले वीडियो में। तो आज हम लोग खेलने वाले हैं extreme mode with Granny and Grandpa. तो गाइज, मैंने पिछले वाले वीडियो में बोला था इसका नेक्स्ट पार्ट लाऊंगा जिसमें मैं EXTREME MODE करूंगा। तो फाइनली गाइज ये वीडियो आ चुका है। फटाफट इस वीडियो को लाइक कर देना और एक सब्सक्राइब कर देना। फिलहाल गेम को स्टार्ट करते हैं। ऑल राइट गाइज, डे वन में मैं कोशिश करूंगा कि EXTREME MODE में मैं कंप्लीट कर पाऊँ। तो चलो गाइज, फ़िलहाल इस छोटे से जेल से मैं बाहर कैसे निकलूं, उसके लिए हमें एक लॉक पिक चाहिए जो इस पिंजड़े को खोलने के लिए हेल्प करेगा। तो लॉक पिक यहीं पे होता है, ये रहा लॉक पिक। इसको पिक कर लेते हैं और फटाक से इस पिंजड़े को खोल लेते हैं। तो गाइज़ मैंने पिंजड़े को खोल लिया है। अब चलते हैं ऊपर, क्योंकि मुझे लग रहा है कोई आ रहा है। नहीं, शायद GRANNY थी और वो बाहर गई। तो इस दरवाजे को भी खोल लेते हैं, ऐसा ना हो कि बाहर जाते ही हम टपक जाए। तो चलो फटाक से खोल लेते हैं और आराम से हम यहाँ से उधर कैसे जाएं। इधर तो GRANDPA अगर होगा ना तो हमारी खैर नहीं। यहाँ से फ्यूज मिला और शायद से वहाँ पे कोई है। अच्छा बच गया भाई, मुझे लगा ही था GRANDPA है, मेरे को पैरों को आवाज़ सुनाई दे रहा था। तो चलो मैं बच गया, यही मेरे लिए बहुत काफ़ी है। तो फाइनली गाइस GRANDPA शायद से यहाँ से जाने वाला है। अबे ये तो गाना गा रहा है भाई। GRANDPA भाई गया उधर। अब हम, अबे यार GRANNY बच गया, फिर फिर से बच गया मैं। फिलहाल इसको आराम से बंद रखेंगे और अब GRANDPA आएगा देखना। लेकिन GRANDPA ऊपर गया और GRANNY उधर। फिर GRANNY लगता है इधर ही आएगी, लेकिन नहीं आई। बहुत अच्छा कि GRANNY, GRANDPA जा रहा उधर। अब हम क्या, क्या करेंगे, GRANDPA से शॉटगन ले लेंगे। ये रहा, फेंक दिया हमने, शॉटगन उठाया और बंद रखेंगे। हमें शॉटगन मिल चुका है और यहाँ पे है जनरेटर केबल। ओके, हमें जनरेटर केबल भी मिल चुका है। और यहाँ पे थोड़ा सा इस डोर को ओपन कर लेते हैं, नहीं तो GRANDPA आ जाएगा। तो चलो इस डोर को ओपन कर लिया है। यहाँ पे क्या लगेगा, I need a fuse. हमें फ्यूज़ वो जो था ना वो यहीं पे लगेगा। इस बटन को प्रेस करेंगे तो शायद से यहाँ पे कुछ होगा। तो चलो फटाफट ऊपर भागते हैं, क्योंकि मेरे को लग रहा है कोई आ रहा है ऊपर।
और शायद से हम इस क्रो को मार सकते हैं, बट मारेंगे नहीं, यहाँ पे की है क्योंकि मुझे ट्रेन स्केप नहीं करना है, तो इसको छोड़ो। हम चलते हैं नीचे यहाँ से। वो Grandpa देखो, Grandpa यहाँ पे शॉटगन ड्रॉप कर देंगे और फटाक से नीचे चलेंगे, वो क्या बोलते हैं, फ्यूज लेने के लिए। ओके, Granny ना दिख जाए। हमें जनरेटर केबल फटाक से ले लेते हैं और चुपचाप यहाँ से भाग लेते हैं, बिल्कुल रिस्क नहीं लेने का। इस जनरेटर केबल को यहाँ से उधर ड्रॉप कर देते हैं। चलो ये करा हमने ड्रॉप, डायरेक्ट उस छोटे से घर के पास गिरा है। शॉटगन ले लेंगे ताकि हम सेफ्टी के लिए इस्तेमाल कर पाएँ। तो चलो इधर मेरे को लगेगा अगर Granny आ रही है तो मैं उसको टपका सकूं। फ़िलहाल Granny तो नहीं आई, बट थोड़ा सा साउंड हो चुका है गाइस, और Granny फास्टली आ रही है। तो आजा आजा Granny, इधर मैं हूँ। ये ले, ये ले। अब Grandpa भी आएगा तो मैं उससे भिड़ूंगा नहीं, क्योंकि वो बहुत फास्ट ही भागता है। मेरा शॉटगन में भी एमओ नहीं है, ये देखो। और मैं फटाफट नीचे चलता हूँ आराम से। ओके, यहाँ पे क्या है, प्लैंक। प्लैंक यार क्या करेंगे, प्लैंक का कोई इस्तेमाल ही नहीं है। चलो यार, प्लैंक का वहाँ पे इस्तेमाल है, बट हमें वहाँ से कुछ दूर स्केप करने वाला आइटम नहीं मिलेगा। हम रिलोड भी कर लिए। और यहाँ पे क्या है, फायरवुड। अबे यार फायरवुड हम क्या करेंगे यहाँ पे। I need a bridge crank, हमें ब्रिज क्रैंक चाहिए। और Grandpa देखो सामने ही है, उसको दिख ही नहीं रहा कि मैं उसके सामने हूँ। चलो उसको छोड़ो, वो आ जाएगा तो बेमतलब का एमओ भी वेस्ट करवाएगा। फिलहाल उसको छोड़ते हैं। अबे देख लिया, मरना भाई तो आ जा, आजा तू भी Granny, तू भी क्या बच्चे रहेगी। तो फटाफट इधर भी फेंक देते हैं, इधर गन, और ऊपर भागते हैं वो फ्यूज लेने, क्योंकि मुझे फ्यूज का इस्तेमाल करना है। तो फ्यूज़ लेते हैं और ऊपर चलते हैं। यहाँ पे फ्यूज़ का इस्तेमाल होता है, ये लगा दिया हमने, बट बटन अभी काम नहीं करेगा क्योंकि हमें इलेक्ट्रिसिटी देना होगा। तो चलो फटाफट ऊपर से फिर से हम नीचे चलेंगे। अबे यार ये Grandpa ना शॉटगन ले लिया। आप लोगों को थोड़ा सा साउंड नहीं सुनाई दिया हुआ, लेकिन मेरे को सुनाई दिया क्योंकि उसने शॉटगन यहाँ से उठा लिया। अबे क्या हो गया। चलो यहाँ से थोड़ा चलते हैं। यहाँ पे स्टोन है, स्टोन से भी हम काम कर सकते हैं। देखो यहाँ पे मैंने शॉटगन ड्रॉप किया था, एक Grandpa अभी उठा लिया, तो मेरे को थोड़ा सा साउंड आया कि शॉटगन किसी के हाथों में गया। चलो कोई ना, फिलहाल इधर छुपते छुपते चलते हैं। इधर Granny तो नहीं ना है, मेरे को लगा है कि अगर Granny इधर ही है।
अब GRANNY शायद उधर भागती जाएगी। अबे यार GRANDPA इधर है, नहीं है, नहीं है, नहीं है। इस डोर को बंद रखेंगे, हाँ तो कोई भी आकर मार देगा। फिलहाल इधर चेक कर लेते इधर क्या है। अबे यार ये क्या है। चलो यहाँ पे हमें वेपन की मिला और फटाफट हम भाग लेते हैं इधर से। हम बिल्कुल रिस्क नहीं कर लेने वाले। थोड़ा सा यहाँ पे साउंड कर लेंगे ताकि GRANNY इधर आ जाए और हम इधर भाग लेते हैं। GRANNY जैसे उधर आएगी तो मैं ऊपर जाऊँगा। चलो GRANNY चली गई उधर, अब हम चलते हैं ऊपर। बस GRANDPA ना आ जाए सामने। ये देखो GRANDPA। अबे यार अभी आना था इसको, चैन से स्केप भी करने नहीं देता है। GRANDPA चला गया उधर, हम चलते हैं फटाफट ऊपर। तो चलो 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 लेट्स गो। अब यहाँ पे हमें इस वेपन की को यूज़ करना है और स्लिंग शॉट मिल जाएगा। अब फटाफट हम भाग लेते हैं ऊपर। उसके बाद हम GRANNY GRANDPA को एक बार टपका देंगे। देखो GRANDPA को देखो उधर जा रहा है, इधर आराम से उसको चुपके से। यहाँ पे GRANDPA इधर ही गया है। GRANDPA को आराम से पीछे से हम टपका देंगे। ये ले। अबे यार मेरे को लगा मारा ही नहीं। चलो शॉटगन में तो एमओ है ही नहीं है यार, बेमतलब का ही इसको टपका दिया। GRANNY आ रही है कि नहीं? मैंने इसको मारा तो GRANNY आना चाहिए, बट नहीं आई है। इसको इग्नोर करेंगे और यहाँ से स्टोन कलेक्ट कर लेते हैं। थोड़ा सा यहाँ पे साउंड कर लेंगे फिर से, ताकि GRANNY उधर जाए और हम नीचे चले जाएं। चलते हैं नीचे, और GRANDPA भी आ ही रहा है। ये ले GRANDPA, और फटाफट हम भाग लेते हैं नीचे, क्योंकि लग रहा है GRANNY भी आएगी, क्योंकि थोड़ा सा साउंड किया है मैंने। तो फटाफट इसको बंद रखेंगे ताकि GRANNY अगर आ जाएगी तो उस डोर को ओपन करती है। यहाँ पे I need a crowbar. अबे यार हमें तो क्रोबार चाहिए उसके लिए। तो यहाँ पे थोड़ा अब GRANNY आएगी गाइस, क्योंकि मैंने इसको फोड़ा शीशे को, तो GRANNY आएगी, बट वो नहीं आए। अब हम क्या करेंगे, इधर छुप जाएंगे ताकि GRANNY उधर चली जाए। आ रही है, ये देखो। अब ऊपर चले जाते हैं, छोड़ो इसको, लेकिन नहीं जा सकते।
अबे यार छोड़ो, इधर चुपचाप छुप जाते हैं, इसको इधर ही रहने देते हैं। खोलना मत, खोलना मत, मैं इसके अंदर नहीं हूँ, खोलना मत। मैं बच गया गाइस। अगर इसको किसी तरह भी नहीं मारता ना तो वो मार देती मेरे को। तो चलो गाइस, GRANNY तो चली गई है फ़िलहाल, यहाँ पे ट्रैप लगा कर गई है, लेकिन मैं जाऊँ तो जाऊँ कैसे। आराम से इधर से निकल लेते हैं, इधर थोड़ा सा साउंड कर लेते हैं ताकि GRANNY आ जाए और GRANDPA भी। तो चलो इधर फटाक से हम छुप जाते हैं। GRANNY और GRANDPA फटाक से नीचे जाओ ताकि मैं ऊपर जाऊं। चलो GRANDPA भी आ ही गया, let's go. अब हम चलते हैं ऊपर। एक बार थोड़ा सा स्लिंग शॉट को स्टोन से रिलोड कर लेते हैं, फिर इन दोनों को टपका देंगे। चलो चलो चलो, इधर गेट को बंद रखेंगे ताकि हमें कोई डिस्टर्ब ना हो। चलो इधर थोड़ा सा स्टोन चाहिए, इधर एक स्टोन मिला, एक और स्टोन चाहिए, एक स्टोन यहाँ पे और मिला। चलो इसको भी ले लेते हैं, एक स्टोन और मिल गया, इसको भी ले लेते हैं। शॉटगन तो कोई सी काम का नहीं है यार, शॉटगन में एमओ है ही नहीं है। थोड़ा सा यहाँ पे साउंड कर लेंगे ताकि GRANNY इधर आ जाए। ओके GRANNY आ जा, फास्टली दौड़ती हुई GRANNY आ रही है। ये देखो, ये लेना, तू दौड़ती हुई आ रही है बट तू मरने के लिए आ रही है। इसको लगा कि मैं मार दूंगा उसको। अब देखो GRANDPA, ये देखो, मेरे को लगा मैं मरने वाला हूँ क्योंकि मेरा शॉट थोड़ा सा, ओ सॉरी, मेरा निशाना थोड़ा सा कच्चा था। मेरे को लगा मैं मरने वाला हूँ बट नहीं, मैं बच गया। चलो फ़िलहाल क्रोबार को लेते हैं और इसको ओपन करते हैं। ये लिया हमने क्रोबार, इसको ओपन कर देते हैं और इसको यहाँ पे ड्रॉप कर देंगे। सीढ़ी को ले लेते हैं। मेरे को लगा GRANNY आ रही है, चलो कोई ना, GRANNY नहीं आ रही है। थोड़ा सा साउंड कर लेंगे ताकि ये दोनों नीचे आ जाए और इधर हम फटाक से छुप लेंगे। चलो अब ये दोनों जैसे ही नीचे जाएंगे और हम चले जाएंगे ऊपर। चलो ये दोनों आ ही गए, अब हम चलते हैं ऊपर। चलो उससे पहले हम क्रोबार ले लेंगे, सबसे बेस्ट रहेगा। तो इसके लिए हमें इलेक्ट्रिसिटी चाहिए, तो हमें सबसे पहले वहाँ पे उस बॉक्स को ओपन करेंगे तो हमें कुछ ना कुछ मिलेगा। तो चलो यहाँ पे है, इसको ओपन किया तो हमें कुछ ना कुछ तो मिला, बट यहाँ पे थोड़ा सा साउंड हो चुका है गाइज और GRANNY भी आ रही होगी। इधर से थोड़ा निकल लेते हैं फास्टली। चलो let's go, इधर हम निकल गए। थोड़ा सा साउंड कर लेते हैं, नहीं यहाँ से स्टोन पहले कलेक्ट कर लेंगे। एक और है, एक और ले लेते हैं।
और यहाँ पे थोड़ा साउंड कर लेंगे, GRANNY इधर आ जाए और हम उधर जाकर ये लगा दें और फिर स्लिंग शॉट से उन दोनों को टपकाना भी है। तो चलो इसको लगा देते हैं यहाँ पे और ये हमारा रास्ता क्लियर हो गया। बट वहाँ पे जाकर इसको खोल देना है और कुछ नहीं। ये देखो ये बंद रखे हैं दोनों। शॉटगन का कोई काम ही नहीं है यार, शॉटगन भी लेकर कोई फ़ायदा नहीं है। शॉटगन हमारे सामने है बट उसको ले ही नहीं सकता क्योंकि उसके अंदर है ही नहीं है उस, वो क्या बोलते हैं, एमओ। फ़िलहाल उधर चलते हैं गाइस, ज़्यादा सेफ्टी रहेगा। मैं इसे ढूंढ रहा हूँ और वो है कि उधर उधर घूम रहा है। मेरे को लग रहा है कोई आ रहा है। फ़िलहाल हम क्या करते हैं ना, थोड़ा सा साउंड करेंगे और ये दोनों को टपका देंगे फिर से और उस सीढ़ी का इस्तेमाल कर लेते हैं। चलो ये देखो, ये करा हमने, इसको टपका दिया। बट ये ये GRANDPA इतना टाइम लगाता है भाई ना, तब तक GRANNY भी ज़िंदा हो जाएगी। ये देखो आ रहा है अभी, जब वो ज़िंदा हो जाएगी ना तब तू आइयो। चलो फटाफट यहाँ से सीढ़ी उठाते हैं और फटाफट भाग लेते हैं उधर। चलो let's go, हम स्केप करने वाले हैं बट GRANNY इधर ही है क्योंकि इसका पैर का आवाज़ सुनाई दे रहा है थोड़ा थोड़ा। इसके अंदर है, इसके अंदर गाइस। तो मैं डोर को बंद रखेंगे ताकि बाहर ना आ पाए, बाहर आए तो हमारा खात्मा होगा। चलो यहाँ से हम फटाफट लॉक को खोल देते हैं और सीढ़ी को उधर फेंक देंगे। जनरेटर के को भी ले लेते हैं और इधर भी ध्यान रखेंगे ताकि GRANNY आ जाए और हमें टपका दे। चलो यहाँ पे हम जनरेटर को फिट कर देंगे और ऑन कर देते हैं। चलो अबे यार मैं मरने वाला हूँ यार, ये GRANNY कब आ गई है मेरे को पता ही नहीं चला। अब स्केप भी करने ही वाला था। चलो डे टू स्टार्ट हो गया, कोई ना, हम डे टू में स्केप कर लेंगे। तो चलो फिलहाल इस डोर को फटाफट ओपन कर लेते हैं और फटाफट फिर से नीचे जाएंगे उस ट्रेन के पास, रोबोट के पास। वहाँ पे जाएंगे तो थोड़ा शोर होगा और ये दोनों आएंगे और हम बच जाएंगे फिर से। ये दोनों नीचे गए तो फटाफट हम ऊपर भाग लेंगे और क्या, हम ऊपर चलेंगे और उस बटन को प्रेस करेंगे तो शायद से वो गेट ओपन हो जाएगा। देखो यहाँ पे है, इस बटन को प्रेस करेंगे तो ये गेट ओपन हो गया। अच्छा चलो ओके, फटाफट हम चलते हैं ऊपर से नीचे जाएंगे और फटाक से भाग लेंगे। चलो ये दोनों आने से पहले इन दोनों से हम फटाफट चल लेते हैं।
स्किप करने। ओके, अब ऐसा ना हो कि Granny आ जाए और फिर टपका दे। चलो फटाफट इसको ओपन करते हैं। Bye bye Granny, bye bye grandpa, तुम्हारे सिलेंड्रीना को भी। चलो बाय बाय। अबे ये Granny और GRANDPA तो सही है, लेकिन सिलेंड्रीना कहाँ से आ गई भाई? मैंने तो सिलेंड्रीना को रखा ही नहीं था। चलो शायद मैंने स्किप कर लिया है, बट आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना। तो चलो गाइज इस वीडियो को लाइक कर देना और एक सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय गाइस।